हेलो दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं कि कैसे एक छोटे से बीज से एक बड़ा हरा भरा पौधा निकलता है। ये प्रकृति की सबसे अद्भुत प्रक्रियाओं में से एक है। तो चलिए इस अद्भुत सफर की शुरुआत करते हैं। देखिए, ये छोटा सा बीज हमारे सामने कितना साधारण लगता है, लेकिन इसके अंदर छिपी है एक नई जिंदगी की शुरुआत। चूंकि बीज की बाहरी परत उसे सुरक्षा देती है और अंदर होता है एक छोटा सा भ्रूण, जिसे अंकुरित होने के लिए सही वातावरण की ज़रूरत होती है। जब बीज को सही मात्रा में पानी, ऑक्सीजन और गर्मी मिलती है, तब यह जीवन की पहली किरण को महसूस करता है। बीज की बाहरी परत धीरे-धीरे नरम हो जाती है और अंदर का भ्रूण बढ़ने लगता है। इसे हम अंकुरण कहते हैं। सबसे पहले बीज से जड़ निकलती है, जो धरती की ओर बढ़ती है, और जब जड़ मिट्टी से पोषक तत्व और पानी खींचने का काम करती है, तब पौधा मजबूती से बढ़ने लगती है। दोस्तों, जड़ के बाद तना ऊपर की ओर बढ़ता है, सूरज की रोशनी की ओर। धीरे-धीरे पहली पत्तियां भी निकलने लगती हैं और पौधा खुद अपना भोजन बनाने के लिए प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया शुरू करता है। समय के साथ-साथ पौधा और मजबूत होता जाता है और प्रकृति के इस चमत्कारिक चक्र में बीज से एक पूरा पेड़ भी बन सकता है। प्रकृति की यह जादुई प्रक्रिया हमें सिखाती है कि सही समय और सही परिस्थितियां मिलने पर छोटा सा बीज भी बड़ा और हरा भरा जीवन दे सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस प्रकार प्रकृति के और अद्भुत रहस्यों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहें।